वाड़ी पुलिस स्टेशन अंतर्गत आने वाले नवनीत नगर स्थित एक घर के कमरे में खून से लथपथ महिला की लाश मिलने से पूरे क्षेत्र में हड़कंप मचा हुआ था। प्राप्त जानकारी के अनुसार वाड़ी पुलिस स्टेशन के नवनीत नगर निवासी बाल पांडे इनके घर पर सरोदे दाम्पत्य अपने बच्चे के साथ पिछले छह महीने से यहाँ किराए से रह रहे थे। पति मनोज सरोदे उम्र 50, मृतक पत्नी माधुरी मनोज सरोदे बच्चा 12 साल का, यह तीनों बाल पांडे के यहाँ मकान में किराए से रह रहे थे। सरोदे दाम्पत्य के दो बच्चे होने की जानकारी है। एक बड़ी लड़की 18 साल की, वह आरवी वर्धा में रिश्तेदार के यहाँ रहती है, तो बच्चा 12 साल का वह दाम्पत्य परिवार के साथ रहता था। पति मनोज सरोदे यह एमआईडीसी के केबल कंपनी में लेबर का काम करता था। पता चला है कि पति पत्नी दोनों में पहले से ही काफी अनबन शुरू थी, जिस कारण उन्हें आरवी वर्धा से यहां रिश्तेदारों ने अपने आंखों के सामने रखने यहां बुलाया था, लेकिन कभी स्थानिकों ने अनबन की आवाज सुनी नहीं थी। हालांकि हो सकता है गुरुवार की रात पति पत्नी में अनबन होने से पति ने मृतक पत्नी के सर पर कुकर और चेहरे पर चाकू और पेट में चाकू से सपासप वार करने से पत्नी की मौत हो गई थी। मृतक की बहन भी नवनीत नगर में रहती थी। बच्चा भी रात को मौसाजी के यहाँ रुका हुआ था। लड़का शुक्रवार की सुबह घर पर वापस आया तो उसे उसकी मां की लाश नीचे खून से लथपथ गिरी दिखी। बच्चा घबरा गया और रोना शुरू कर दिया। पड़ोसी वाले घटनास्थल पर आए, उन्होंने देखा तो महिला मृत अवस्था में पाई गई। घटना की जानकारी पुलिस को दी गई। घटनास्थल पर उपायुक्त अनुराग जैन, सहायक आयुक्त प्रवीण तिजाड़े, वाड़ी निरीक्षक प्रदीप रायनिवार, API Achal Kapoor, PSI Vijendra Najan, PSI Ganesh Munde, साथ ही अन्य पुलिसकर्मी घटनास्थल पर पहुंचे। घटना पर आयकर विभाग को बुलाया गया। घटना का पंचनामा कर सरकारी अस्पताल में परीक्षण के लिए शव को भेजा गया। आगे की जांच वाड़ी पुलिस कर रही है। मौत का कारण अभी तक सामने नहीं आया है। वाड़ी पुलिस के डीबी प्रमोद गिरी, सिपाही प्रवीण फलके, सिपाही प्रमोद ने आरोपी पति को आरवी वर्धा से ढूंढ निकाला है। आगे की जांच वाड़ी पुलिस कर रही है। खबर लिखे जाने तक मामला दर्ज होने का था। वाड़ी से INBCN NEWS के लिए सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।